नमस्कार, आप सबका हमारे चैनल Gyan-The Treasure पर स्वागत है। इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं कि कर्क राशि, सिंह राशि और कन्या राशि के जातकों को शरद पूर्णिमा के दिन क्या करना चाहिए। शरद पूर्णिमा इस साल साल 2020 में 30 अक्टूबर को है और दिन शुक्रवार है, लक्ष्मी का दिन है। तो इस दिन जो उपाय किए जाते हैं जब राशि अनुसार, तो उसका जो फल मिलता है वो कमाल का मिलता है। जन्म कुंडली में लग्न चक्र के अलावा चंद्र कुंडली भी होती है। ज्योतिष में माना जाता है कि पंचम और नवम भाव में चंद्रमा लग्न बहुत अच्छा परिणाम देता है। यदि यह केंद्र में गुरु के साथ है तो फिर गज केसरी योग निर्माण होता है, जिसे राजयोग कहते हैं। और यदि कुंडली में चंद्र से जुड़ा कोई दोष है तो उसे भी आप राशि अनुसार आप मिटा सकते हैं शरद पूर्णिमा के दिन। शरद पूर्णिमा आश्विन मास के शुक्ल पक्ष में पड़ती है, दशहरा के बाद, और इस दिन चंद्रमा की किरणों से अमृत की वर्षा होती है, ऐसा हमारे शास्त्रों में लिखा गया है और वैज्ञानिक द्वारा सिद्ध किया गया है कि उस दिन जो अफेक्ट होता है चंद्रमा का, वो कमाल का होता है। यदि इस दिन अगर कोई व्यक्ति अपनी राशि अनुसार कुछ उपाय करे तो उसे जीवन में किसी भी प्रकार की समस्या का सामना करना नहीं पड़ता है और उसे मां लक्ष्मी का आशीर्वाद प्राप्त होता है। और ये आजमाया हुआ चीज़ है, आप भी कर सकते हो। ज्योतिष के अनुसार चंद्रमा मन का कारक होता है और चंद्रमा का प्रभाव विभिन्न राशियों पर अलग-अलग पड़ता है। शरद पूर्णिमा पर आप अपनी राशि अनुसार उपाय करके चंद्रमा से संबंधी और अन्य उपाय करके भाग्य को दोष को दूर कर सकते हैं, बिगड़े काम बना सकते हैं। तो चलिए हम इस वीडियो में कर्क राशि, सिंह राशि और कन्या का बताने जा रहे हैं। तो पहले मैं आपको कर्क राशि का बता देता हूँ। कर्क राशि का स्वामी चंद्रमा ही होता है और ये मन का स्वामी भी है, इसलिए आपको तनाव मुक्त और प्रसन्न रहने के लिए मिश्री मिला हुआ दूध मंदिर में दान करना चाहिए। शरद पूर्णिमा के दिन दक्षिणावर्ती शंख से मां लक्ष्मी का अभिषेक करें और धूप, दीप, फूल से पूजा कीजिए। दक्षिणावर्ती शंख भी पूर्णिमा के दिन ही प्रकट हुआ था, तो श्री सूक्त का पाठ जब आप करेंगे उससे भी आपको धन मिलेगा, आपको मानसिक शांति की प्राप्ति होगी। इसके अलावा इस उपाय से आपका जो चंद्रमा है वो भी मजबूत होगा, क्योंकि इस राशि का स्वामी ही चंद्रमा है। तो चंद्रमा के बीज मंत्र का आप जाप कीजिए।
चूंकि चंद्रमा ही स्वामी कर्क राशि का है, तो कर्क राशि के जातक दो मुखी रुद्राक्ष धारण करें, बहुत लाभकारी सिद्ध होगा। पूर्णिमा के दिन आप धारण कर सकते हैं। सोमवार को धारण किया जाता है रुद्राक्ष, पर इस दिन भी आप धारण कर सकते हैं। अब है सिंह राशि। सिंह राशि के स्वामी सूर्यदेव हैं, तो सिंह राशि के जातक के लिए बारह मुखी रुद्राक्ष धारण करना सबसे ज्यादा लाभप्रद होता है। कितना मुखी? बारह मुखी। सिंह राशि के जातक श्री आदित्य हृदय स्तोत्र का पाठ करें। शहद और गंगाजल से शिवलिंग पर जल चढ़ाएं, आप अभिषेक कीजिए उनका, तो इससे बेनिफिट होगा कि चंद्र से जुड़ा कोई दोष है तो वो जो है वो समाप्त हो जाएगा। सेम चीज़ कर्क राशि के लिए भी है। चंद्र के रिलेटेड अगर आप दोष समाप्त करना चाहते हैं तो चंद्रमा के बीज मंत्र का आप जाप कीजिए। सिंह राशि के स्वामी सूर्य हैं, तो शरद पूर्णिमा के अवसर पर धन प्राप्ति के लिए मंदिर में आप गुड़ का दान करें। इससे आपकी आर्थिक स्थिति में परिवर्तन होगा और बहुत लाभ मिलेगा आपको। शरद पूर्णिमा को आप लक्ष्मी सहस्त्रनाम, लक्ष्मी अष्टोत्तर नामावली, नावामली भी बोलते हैं, सिद्ध लक्ष्मी कवच, श्री सूक्त, लक्ष्मी सूक्त, महालक्ष्मी कवच, कनक धारा की पाठ कीजिए। आपको माता लक्ष्मी का कृपा मिलेगा ही मिलेगा, हंड्रेड परसेंट मिलेगा। आपकी आर्थिक स्थिति ठीक होगी और साथ ही आपको धन लाभ के योग भी बनेंगे। इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि मंदिर में आप गुड़ दान कीजिए। अब हम आते हैं कन्या राशि पे। कन्या राशि के जातकों को शरद पूर्णिमा के दिन नौ वर्ष से कम आयु की कन्याओं को खीर खिलाना चाहिए। खीर ऐसा करने से आपके जीवन की सभी प्रकार की परेशानियां समाप्त हो जाएगी और आपको मान सम्मान की प्राप्ति होगी। बहुत ही पवित्र पर्व है आपके लिए कन्या राशि। तो नौ वर्ष से नीचे मतलब आप तीन से दस तक आप पकड़िए, तो तीन से दस वर्ष तक की कन्या को भी आप खिला सकते हैं। शरद पूर्णिमा की रात्रि लक्ष्मी जी की छोटे नारियल की पूजा कीजिए और उसे पूजा स्थान में स्थापित कीजिए। अष्टलक्ष्मी आठ कमल पुष्प चढ़ाकर महालक्ष्मी अष्टकम का पाठ कीजिए। माता लक्ष्मी इससे निर्धनों के जीवन में प्रवेश करती हैं। बस आप उपाय कीजिए। कन्या राशि के जातक यदि चंद्र से रिलेटेड कोई दोष हो, आपकी कुंडली में, तो आप विष्णु सहस्त्रनाम का पाठ कीजिए। कन्या राशि वाले दही और गंगाजल भगवान शिव को चढ़ाएं, अर्पित करें, उससे अभिषेक करें, डेफिनेटली फायदा होगा। कन्या राशि के स्वामी बुध हैं, तो कन्या राशि के जातक यदि चार मुखी रुद्राक्ष पहनते हैं या गौरी शंकर रुद्राक्ष धारण करते हैं तो ये उनके लिए अति शुभ रहेगा, ये इससे उनको बहुत बेनिफिट मिलेगा। और ये जो मैं उपाय आपको बता रहा हूँ, ये उपाय हंड्रेड परसेंट कारगर सिद्ध होंगे आपके लिए। मैं आपको गारंटी तो नहीं दे सकता कि भाई ये होगा ही होगा, क्योंकि गारंटी देने वाले तो भाई भगवान हैं, तो हम गारंटी तो आपको नहीं दे सकते हैं, पर इतना विश्वास है मुझे कि ये ज़रूर फलित होगा यदि आप इन उपायों को करते हैं तो, और हंड्रेड परसेंट ये होगा। शरद पूर्णिमा अधिक मास की शुक्ल पक्ष में पड़ती है, तो इस दिन चंद्रमा की जो किरणें होती हैं उससे अमृत की वर्षा होती है। शास्त्रों में लिखा गया है, वैज्ञानिकों ने भी सिद्ध किया है कि इस दिन चंद्रमा की किरणों में एक खास प्रकार का औषधीय गुण होता है। तो इस दिन अगर कोई व्यक्ति अपनी राशि के अनुसार कुछ उपायों को करता है तो उसे जीवन में किसी प्रकार की समस्या का सामना नहीं करना पड़ता है और उसे मां लक्ष्मी का आशीर्वाद भी प्राप्त होता है। तो शरद पूर्णिमा के दिन राशि अनुसार ये उपाय कीजिए जो हमने आपको बताया है, डेफिनेटली आपको लाभ होगा। और हम चाहेंगे कि आप हमारे वीडियो को शेयर कर दीजिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचे, तो और लोगों को फ़ायदा होगा, तो उनको लाभ होगा, तो हमें भी खुशी मिलेगी। और हम चाहेंगे कि आपका एक लाइक मिल जाए, आपका एक कमेंट मिल जाए तो हमें खुशी होगी। हमारे लिए वही पारितोषिक है जो आप लाइक और कमेंट करोगे। बाकी हम तो चार पाँच छः साल से वीडियो बना ही रहे हैं आपके लिए, उसमें से बहुतों को लाभ होता भी है, जैसे कि फ़ोन्स आते हैं, बहुत लोग को लाभ नहीं भी होता है तो फिर वहाँ पे कहते हैं कि हमें लाभ नहीं हुआ, पर कर्म कीजिए, फल तो मिलेगा ही मिलेगा। तो धन्यवाद, आप सबका हमारे चैनल पे स्वागत है।